नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ prasann mishra। तो दोस्तों, आज तारीख है दो फरवरी 2017। तो है क्या दोस्तों कि आज का जो अखबार है द हिन्दू, तो उसमें तो तकरीबन पचासी से नब्बे परसेंट खबरें बजट के ही संबंध में हैं, तो उसके लिए तो मैं वीडियोस बनाऊंगा। लेकिन मैं सोच रहा था कि उसके लिए पहले जो गैर बजटीय खबरें हैं तो उनको पहले आपको एक बार बता देता हूँ, उसको आप देख लें ताकि फिर आप हम आराम से बैठ के फिर बजट पे चर्चा करेंगे वीडियोस बना करके। तो दोस्तों, जो गैर बजटीय खबरों में है तो पहली खबर यह है कि CBI gets time to obtain prosecution sanction in Dewas Antrix deal case, यानी कि सीबीआई को कुछ वक्त मिला है ताकि वो प्रोसिक्यूशन सैंक्शन, अ, कर सके किसमें, देवा, देवास एंट्रिक्स केस में। तो ये दोस्तों, ये पूरा मुद्दा क्या है और ये प्रोसिक्यूशन सैंक्शन क्या होता है? प्रोसिक्यूशन सैंक्शन का मतलब होता है दोस्तों आरोप तय करना। तो यानी कि सीबीआई जो है तो देवास एंट्रिक्स केस में आरोप तय करेगी किसके ऊपर, जो पूर्व इसरो चेयरमैन थे जी माधवन नायर, उनके ऊपर करेगी। तो मुद्दा ऐसा था दोस्तों कि ये मुद्दा आपको पता होगा कि कुछ दिन पहले तब उठा था जब देवास नाम की एक कंपनी ने जो एंट्रिक्स, जो कि इसरो की एक वाणिज्यिक इकाई है, उस पर ये आरोप लगाया था कि इन्होंने पहले हमसे एक डील की थी और वो बाद में उस डील से मुकर गए हैं, जिसकी वजह से हमको नुकसान हुआ है। तो उस नुकसान की जो भरपाई है वो कौन करेगा, वो एंट्रिक्स करेगा। तो एंट्रिक्स किसको, किसकी कंपनी है, किसकी इकाई है, इसरो की। तो ले दे करके यानी उसकी भरपाई कौन करेगा, इसरो करेगा। तो हुआ क्या था कि मुद्दा ये था कि एक एस बैंड होती है, ठीक, जो कि इनसैट सैटेलाइट के द्वारा प्रदान की जाती है। तो कम्युनिकेशन की जो एस बैंड होती है तो आम तौर पे वो रिस्ट्रिक्टेड होती है, वो किसी को दी नहीं जाती है। लेकिन फिर भी एंट्रिक्स के माध्यम से एक देवास के साथ समझौता कर लिया गया था कि जो उनके मोबाइल रिसीवर्स, यानी कि मोबाइल रिसीवर चाहे मोबाइल फ़ोन में लगे हों चाहे कि गाड़ियों में जीपीएस इत्यादि में कहीं पर भी उपयोग होते हों, तो ऐसे सारे रिसीवर्स को इनसैट के द्वारा, अ, सुविधा प्रदान की जाई थी, ऐसा कहा था एंट्रिक्स ने देवास को। लेकिन बाद में उसे पलट गया था। तो इसके लिए क्या था कि उसने उस पर एक केस किया था, लेकिन बाद में पत-, ये लोगों ने ये सोचा, मतलब कि कोर्ट ने ये सोचा और साथ ही सीबीआई जो जांच दल थे वो भी सोच रहे थे कि जब ये चीज़ रेस्ट्रिक्टेड थी यानी प्रतिबंधित थी तो फिर इसको डील में लाया क्यों गया, बेचा क्यों गया, जबकि इसको बेचा नहीं जाना चाहिए। तो उनको पता चला कि जी माधवन नायर जी ने तकरीबन 578 करोड़ रुपए की इसमें शायद घूस ली या हेरा फेरी किया, जो कुछ भी किया, आप समझ सकते हैं क्या किया।
तो उन्होंने कहा सीबीआई वालों ने इसकी जाँच में कि यूँ तो कोई भी रेस्ट्रिक्टेड बैंड को देता नहीं है। तो जी माधवन नायर जी ने कुछ गड़बड़ियाँ करके, जानबूझ करके वो उनको दिलवा दी ताकि उससे उनको कुछ फ़ायदा हो। तो ये कह रहे हैं कि तकरीबन 578 करोड़ रुपए का उसमें फ़ायदा जी माधवन नायर को हुआ हो सकता है। तो अब देखिए दोस्तों, आरोप तो तय होने वाला है, तो आगे चल के क्या होगा वो देखा जाएगा। लेकिन दोस्तों एंट्रिक्स इस बार आ सकता है, देख लीजिएगा कि एंट्रिक्स क्या है, कैसे काम करता है। तो बता दूँ, इसरो की वाणिज्यिक इकाई है। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय वाले पेज में जाने लायक तो आज कुछ भी खास नहीं है, फिर भी एक एक मिनट में बता देता हूँ। तो ये खबरें जो हैं तो एकदम किसी भी इंपॉर्टेंस की नहीं है, फिर भी जान लीजिए थोड़ा सा कि MPs highlight Brexit promises made to Indian community, यानी कि ब्रेग्जिट प्रॉमिसों को, ब्रेग्जिट के वादे को लेकर भारतीय समुदाय से जो वादे किए गए थे, तो कुछ एम पीज़ यानी कि ब्रिटिश सांसदों ने उसको हाईलाइट किया है, यानी मुद्दे को उभारा है। तो हुआ क्या था दोस्तों कि शायद आपको नहीं पता होगा कि जब ब्रेग्जिट का पूरा दौर चल रहा था और रेफरेंडम यानी कि जनमत संग्रह होने ही वाला था ब्रेग्जिट के लिए, तो जब प्रचार चल रहे थे यानी कि ब्रेग्जिट समर्थकों के और ब्रेग्जिट विरोधियों के, तो जो ब्रेग्जिट समर्थक थे यानी कि जो यूनियन से बाहर निकलना चाहते थे, तो उन्होंने ये कहा था भारतीय समुदाय के लोगों को, यानी कि भारतीय समुदाय के, पाकिस्तानी समुदाय के और बांग्लादेशी समुदाय के लोगों को कि अगर ब्रेग्जिट हो जाता है तो जो यूरोपियंस हैं, बाकी यूरोपियंस, तो उनका आना जाना जो है वो ब्रिटेन में कम हो जाएगा, लेकिन इससे जो कॉमनवेल्थ यानी कि जो पहले कभी ब्रिटिश उपनिवेश रहे हैं उन देशों के जो लोग हैं उनको हम आने में यहाँ पे छूट प्रदान करेंगे। तो सभी को पता था कि सबसे बड़ा उपनिवेश तो भारत ही था, और उस वक्त जब उपनिवेश था तो भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश सब एक ही साथ थे। तो यानी कि इनसे ये वादा किया गया था कि आपके देशों से लोगों को हम ज़्यादा बुलाएँगे। तो इनको ये लग रहा था कि शायद हमारे रिश्तेदार वगैरह को इससे कुछ लाभ मिल जाएगा, वो यहाँ पे आकर के शायद सेटल हो पाएँगे। तो इस वजह से उन्होंने ब्रेग्जिट के लिए बहुत सारी, बहुत भारी मात्रा में वोट किया था कई सारे भारतीयों ने। तो अब कुछ लोग उनको याद दिला रहे हैं कि भाई देखो आपने जो भारतीयों से वादा किया था उसको निभाओ, लेकिन अब देखिए आगे चल के क्या होता है। अगला दोस्तों ये है कि May defends Trump's visit plans, यानी कि थेरेसा मे ने ट्रंप जी के इंग्लैंड में ब्रिटेन के दौरे को बचाया, बचाव किया है। तो ये ऐसा क्यों उनको करना पड़ा? क्योंकि आपको पता होगा कि जैसे ही थेरेसा मे ने आमंत्रित किया था डोनाल्ड ट्रंप को, तो वैसे ही उनकी आलोचना होने लगी थी। और एक जो होता है ना कि वो पब्लिक इकट्ठा होके एक हस्ताक्षर आंदोलन यानी कि एक सिग्नेचर मूवमेंट चलाती है, तो उसमें सिग्नेचर हस्ताक्षर किए जाते हैं लाखों लोगों के द्वारा कि हम इसके विरोध में हैं, ताकि सरकार के प्रति अपना गुस्सा जाहिर या विरोध जाहिर किया जा सके। तो दोस्तों 18 लाख लोगों ने उस चीज़ पे हस्ताक्षर किए कि डोनाल्ड ट्रंप को ब्रिटेन नहीं बुलाया जाना चाहिए एक सरकारी गेस्ट के तौर पे। तो हुआ क्या, आप देखिए दोस्तों कि डोनाल्ड ट्रंप तो अब दुनिया की सबसे पावरफुल हस्तियों में शाम, शामिल हो गए हैं।
तो अब उनके खिलाफ जब ऐसा कुछ हो गया तो ज़ाहिर तौर पे थेरेसा मे ने सोचा कि अगर हम नहीं बुलाएँगे तो ट्रंप से हमारे रिश्ते ख़राब हो सकते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ये कह सकते हैं थेरेसा मे को कि मतलब कि आप लोगों के दबाव में आकर के हमसे संबंध ख़राब करना चाहती हैं और अमेरिका से आपके संबंध अगर ठीक नहीं रहे तो फिर आप सोच लीजिएगा कि नाटो जब काम नहीं करेगा तो रूस से कैसे निपटेंगे आप लोग, ये आप ही जानिएगा। तो है क्या दोस्तों कि थेरेसा मे लोगों की, चाहे थेरेसा मे हो चाहे पूरे यूरोप में कोई भी हो, तो उनकी मजबूरी है कि डोनाल्ड ट्रंप जो भी हैं जैसे हैं उनके साथ उनको किसी न किसी तरीके से अपनी दोस्ती बना करके चलनी पड़ेगी, उसके बिना इनका काम नहीं चलने वाला है। तो हुआ ये दोस्तों कि इन 18 लाख लोगों ने ये मांग की हुई है कि जब तक डोनाल्ड ट्रंप मुस्लिम देशों पर लगाए गए इस प्रतिबंध को वापस नहीं लेते हैं और अपनी नीतियाँ नहीं बदलते हैं, तब तक हम इस बात का विरोध करते रहेंगे कि वो एक सरकारी मेहमान के तौर पे ब्रिटेन आए। तो थेरेसा मे ने कहा है कि नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए लोगों को, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को भी तो अमेरिका की जनता ने ही चुना है, तो वो भी तो एक लोकतांत्रिक नेता ही हैं, तो वो जो कर रहे हैं तो वो तो उनके देश का एक आंतरिक मामला है, तो हमें उस चीज़ पे अनावश्यक किसी भी प्रकार का विवाद नहीं करना चाहिए। और उनका एक तरीके से ये कहना है कि देखिए भाई साहब, डोनाल्ड ट्रंप को तो हम बुलाएँगे ही, क्योंकि ये हमारी सरकारी मजबूरी है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप से रिश्ते अच्छे नहीं होंगे तो आगे चल के हमको परेशानियाँ झेलनी पड़ेंगी। दोस्तों यहाँ पे एक स्टडी थी, एक अध्ययन था, उसमें कहा गया था कि eating lychees and skipping meals kills children in Bihar, यानी कि लीची खाने से और खाली पेट रहने से बच्चे बिहार में मर रहे हैं। तो ऐसा क्यों हुआ है? तो हुआ ये था दोस्तों कि 2014 में एक ऐसा कुछ केस आया था कि वहाँ बिहार में एक ज़िले में बहुत से बच्चों को भर्ती कराया गया अस्पताल में, जिसमें तकरीबन 122 बच्चों की मृत्यु हो गई थी। तो कोई पता ही नहीं लगा पा रहा था कि इसके पीछे क्या कारण है, कि इन बच्चों को कौन सी बीमारी हुई, क्या हुआ इनको। तो उसके लिए क्या था कि दो संस्थाएँ, एक भारतीय संस्था और एक अमरीकी संस्था, इन्होंने ये सोचा कि ये तो अजीब सी बीमारी है, तो इसका परीक्षण किया जाना चाहिए ताकि पता चले कि ये क्या था। तो उन्होंने जो बात पता की तो उससे उन्हें पता चला कि खाली पेट लीची खाने से, यानी कि लीची खाने से और साथ में खाली पेट रहने से, उसके अलावा कुछ ना खाने से, ये एक शरीर में ऐसा विषैलापन बनता है, या कि विषैलापन ना भी कहें तो ऐसी ग्लूकोज की कमी हो जाती है जिसकी वजह से बच्चों की मृत्यु हो जाती है। तो ये कहा गया था दोस्तों कि अगर गर्मियों के दिनों में काफ़ी ज़्यादा लीची खाई जाए और साथ ही उसके बाद भोजन ना किया जाए, खाली पेट रहा जाए, तो इससे क्या होता है, शरीर में जो ब्लड शुगर लेवल यानी कि शरीर में जो रक्त शर्करा का स्तर है वो 70 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर, यानी कि 70 मिलीग्राम प्रति 100 एम एल। तो डेसीलीटर कितना होता है दोस्तों?
डेसीलीटर का मतलब होता है लीटर का दसवां हिस्सा, यानी कि एक लीटर हज़ार एमएल का है तो डेसीलीटर होता है सौ एमएल। तो जब सौ एमएल रक्त में सत्तर मिलीग्राम से कम हो जाता है शुगर का स्तर या कि शर्करा का स्तर, तो ऐसी स्थिति में शरीर में बहुत भयंकर व्याधियाँ उत्पन्न हो सकती हैं, ठीक। तो ये कहा गया है कि इससे जो है कि जो एक न्यूनतम स्तर होना चाहिए उससे कम हो जाता है ब्लड शुगर का स्तर, और साथ ही साथ एक्यूट एंसेफेलोपैथी यानी कि ये जो तीव्र एंसेफेलोपैथी है इसका मतलब ये होता है कि इसमें दिमाग जो है वो काम करना बंद कर देता है, दिमाग सही तरीके से काम नहीं करता है। तो यही उन बच्चों के साथ समस्या आई थी कि उनका एक तो ये लीची खाने से, खाली पेट लीची खाने से ब्लड शुगर एक तो कम हो गया था, और साथ ही साथ ये हुआ था कि उनके शरीर में तीव्र एंसेफेलोपैथी उत्पन्न हो गई थी, जिससे उनके दिमागों ने काम करना बंद कर दिया था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि शाम का भोजन भी अगर ना किया जाए तो ये खुद ही क्या करता है, शरीर में ब्लड शुगर के स्तर को कम कर देता है, और साथ ही जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए और ख़तरनाक होता है। क्यों? क्योंकि उनके शरीर में जो हेपेटिक ग्लाइकोजन होता है उसका कम मात्रा रख होता है, यानी कि जो रिज़र्व है ना, यानी कि उसका जो एक भंडारण होना चाहिए शरीर में वो काफ़ी कम होता है। तो ये होता क्या है हेपेटिक ग्लाइसिन, वो मैं आपको बताता हूँ कि जो हेपेटिक ग्लाइकोजन है तो दोस्तों शरीर में एक प्रकार से संचित ऊर्जा का भंडार होता है जो कि आपके यकृत के पास जमा होता है। तो ग्लाइकोजन के रूप में यकृत के पास जमा ऊर्जा का भंडार हेपेटिक ग्लाइकोजन कहलाता है। और जब आप भोजन नहीं करते हैं ना, तो यही आपके शरीर को ऊर्जा दे करके आपके शरीर में ब्लड शुगर के स्तर को बनाए रखता है और साथ ही साथ आपके दिमाग को भी ताकत देता रहता है, जिससे कि वो काम करना बंद ना करे। तो ये क्या है कि बच्चों के शरीर में इसकी मात्रा बहुत कम होती है, तो इस वजह से जब वो शाम का भोजन नहीं करते हैं लीची खाने के बाद, तो उससे एक तो ब्लड शुगर कम हो जाता है, दूसरा हेपेटिक ग्लाइकोजन ना होने से दिमाग काम करना बंद कर देता है। ऊपर से दोस्तों जो लीची होती है ना, उसमें हाइपोग्लाइसिन ए और एमसीपीजी नाम के दो ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं कि ये उस समस्या को और भी गंभीर कर देते हैं। यानी कि जो हेपेटिक ग्लाइकोजन रिजर्व है तो उससे जो थोड़े बहुत रिजर्व से भी ऊर्जा मिल सकती थी बच्चों को, तो ये उसको और बुरा कर देते हैं, यानी कि उससे ऊर्जा बिल्कुल भी नहीं मिल पाती, यानी कि उसके कार्य क्रिया को बंद कर देते हैं। तो इस वजह से बच्चों की मौत होने की संभावना और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो यही वजह है कि इससे ज़्यादातर बच्चों की ही मौत होती है, बड़ों की इससे नहीं मौत होती, क्योंकि उनके पास हेपेटिक ग्लाइकोजन का स्तर काफ़ी ज़्यादा होता है बड़ों के पास। अब दोस्तों ये डेक्सट्रोज थेरेपी क्या है, तो ये मैं आपको बता दूँ कि डेक्सट्रोज क्या है। डेक्सट्रोज खुद ही एक ग्लूकोज है, मतलब कि एक तरीके की शर्करा है डेक्सट्रोज। तो होता क्या है दोस्तों कि जब ये शरीर में शर्करा का स्तर यानी कि ब्लड शुगर का लेवल कम हो जाता है, तो तुरंत ही क्या किया जाता है कि उनके शरीर में बॉटल चढ़ा करके डेक्सट्रोज लगाई चढ़ाई जाती है। तो जब वो शरीर में डेक्सट्रोज पहुंचती है तो वो क्या करती है, उनके शरीर में जो ब्लड शुगर कम हो गया है तो उसको पर्याप्त मात्रा में फिर से उनके रक्त में पहुंचा देती है। तो वो रक्त से दिमाग में चला जाता है, जिससे दिमाग को शुगर से ऊर्जा मिलती है और वो काम करना फिर से शुरू करता है, जिससे कि बच्चों की मौत नहीं होती।
और दोस्तों एक खबर ये छपी है कि lost continent lies under Indian Ocean, यानी कि एक गुम हो चुका महाद्वीप कहाँ पर है, हिंद महासागर के नीचे दबा हुआ है। तो ये पूरा मामला क्या है दोस्तों, तो पूरा मामला ऐसा है कि आपको पता होगा कि पहले भारत है, अफ्रीका है, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया, ये चार के चारों जुड़े हुए थे और ये क्या कहलाते थे, ये गोंडवाना कहलाते थे, गोंडवाना लैंड। तो तकरीबन 20 करोड़ साल पहले, मतलब कि 200 मिलियन साल पहले ये टूट करके अलग हुए थे और फिर बाद में अलग-अलग स्थानों पर पहुँच गए थे। तो आपको पता होगा ये कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी यानी कि महाद्वीपीय विस्थापन का एक सिद्धांत है। तो उसमें उसे आपने भूगोल में अगर पढ़ा होगा तो आपको इसके बारे में पता होगा। तो ये कहा जा रहा है कि जब ये चारों टूट के अलग हुए थे तो एक छोटा सा हिस्सा ऐसा भी था जो पांचवा हिस्सा था कि जो इनमें से किसी के साथ नहीं गया था, बल्कि आगे चल के वो क्या हुआ कि समुंदर के नीचे लगातार दबकता दबता गया और फिर जब ज्वालामुखी फटे तो लगातार उसके ऊपर ज्वालामुखी के आने वाले लावे की परतें जमती गईं, जिससे कभी पता ही नहीं चला कि वो वहाँ पर मौजूद है कि नहीं है। लेकिन अभी जो है तो एक नई रिसर्च हुई है, एक नया शोध हुआ है, उससे पता चला है कि जहाँ पे आज की तारीख में मॉरिशस द्वीप है, तो मॉरिशस द्वीप तो काफ़ी बाद में बना है, वो तो ज्वालामुखी उद्गार की वजह से बना है। तो ये कहा जा रहा है कि जहाँ पे मॉरिशस द्वीप है तो वहीं पर वो आकर के आ, मतलब कि रुक गया था वो छोटा सा हिस्सा, और मतलब कि वो छोटा सा महाद्वीप जो टूट करके अलग हुआ था पांचवा हिस्सा, वहीं पे आकर के रुक गया था। और उसी के ऊपर जब ज्वालामुखी विस्फोट हुए तो लावा निकल निकल करके जो जमाव होता गया उसी से मॉरिशस द्वीप वगैरह इत्यादि बन गए। और चूँकि वो नीचे दब गया तो उसके बारे में कभी किसी को पता नहीं चला। तो दोस्तों है क्या कि फिर पता इनको कैसे चला कि वो महाद्वीप था? एक चीज़ होती है दोस्तों, उसे कहते हैं ज़िरकॉन। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है ज़िरकॉन के बारे में। तो दोस्तों ज़िरकॉन ऐसी चीज़ होती है कि ये एक ऐसा खनिज है जो कि सिर्फ़ और सिर्फ उन्हीं चट्टानों में पाया जाता है जो कि अत्यंत प्राचीन है, अत्यंत प्राचीन यानी कि अरबों साल पुरानी। और जिरकोन में तो कई बार ऐसा कहा जाता है जिरकोन के संबंध में कि ये तकरीबन चार अरब साल पुरानी चट्टानों का अवशेष है। तो जिरकॉन जब पा जब कहीं पर पाया जाए तो आपको जान जाना चाहिए कि वो स्थान भूगर्भिक तौर पे अरबों वर्ष पुराना है, यानी कि बहुत पुराना है। तो ये कहा जाता है कि जो मॉरिशस है तो मॉरिशस में जो कुछ भी पाए गए हैं अवशेष तो वो कुछ करोड़ साल से पुराने नहीं हैं, लेकिन जो ज़िरकोन है तो वो होता है अरबों साल पुराना। और अगर उसे कहीं मॉरिशस के आसपास के क्षेत्र में पाया जाए तो इसका मतलब ये है कि मूल मॉरिशस जिसकी कि सभी चट्टानें जो हैं तो वो कुछ करोड़ साल पुरानी हैं, और वो जिरकोन जो काफ़ी पुराना है तो मॉरिशस का हिस्सा नहीं हो सकता, यानी वो किसी और चीज़ का हिस्सा है, बहते हुए मॉरिशस के पास पहुंच गया है।
तो दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण इस जो आर्टिकल में बात थी वो जिरकॉन की ही थी। अगर पूछा जाएगा तो इससे मैं बता दूँ सिर्फ और सिर्फ जिरकॉन ही पूछा जाएगा कि जिरकॉन क्या है, कैसा है, ठीक। तो इसको आप इंटरनेट पे और देख लीजिएगा। बाकी मैं आपको ये भी बता देता हूँ इसमें जो जानकारी दी हुई जिरकॉन के बारे में कि जो जिरकॉन है तो मुख्य रूप से ग्रेनाइट के रूप में पाया जाता है। और दूसरी बात ये है कि इसमें ज़्यादातर मात्रा में यूरेनियम, थोरियम और लेड भी होता है। मतलब सॉरी, ट्रेस अमाउंट का मतलब होता है कम मात्रा में, ज़्यादा मात्रा में बोल दिया, कम मात्रा में इसमें यूरेनियम, थोरियम और लेड भी होता है। तो यूरेनियम, थोरियम दोस्तों किस प्रकार के पदार्थ हैं? तो यूरेनियम, थोरियम आपको पता होगा कि ये रेडियो एक्टिव पदार्थ हैं, तो इनका एक अर्धायु काल भी होता है। तो यूरेनियम, थोरियम इत्यादि का अर्धायु काल होने की वजह से इनमें लगातार एक डिके नाम की प्रक्रिया होती रहती है, जिसके कारण ये चट्टानों के आयु के निर्धारण में भी कई बार सहायक होते हैं। तो इसी से पता चलता है कि चट्टानें कितनी पुरानी हैं। तो यही जो इनमें यूरेनियम, थोरियम इत्यादि पाए जाते हैं, तो इससे इनके बारे में पता किया गया। और चूँकि ये जिरकोनियम चट्टानें अत्यधिक पुरानी हैं, इसलिए तीन अरब साल से लेकर के पृथ्वी के इतिहास में क्या-क्या हुआ है, इनमें उन सारी चीज़ों की जानकारी हमेशा मौजूद रहती है कि ये किन-किन दौरों से होकर के गुजरी हैं। यानी पृथ्वी के भूगर्भ में ऐसे कौन-कौन से दौर आए हैं, तो उनमें कहीं ना कहीं किसी न किसी ट्रेस में, किसी न किसी छोटी सी मात्रा में उसके लक्षण हमेशा पाए जाते हैं। तो ये अक्सर जो भूगर्भ शास्त्री हैं उनके लिए रुचि का विषय रहती हैं। और दोस्तों एक खबर है, हालाँकि बजट से संबंधित है, लेकिन चूँकि एक ऐसे पेज पे छपी है जो कि बजट से संबंध नहीं रखता, नॉन बजट वाले पेज में छाप दी है, तो मैंने कहा कि इसको ही बता देता हूँ। तो यहाँ पे एक्सपर्ट से budget has ignored green agenda, यानी कि विशेषज्ञों का कहना है कि जो बजट है तो उसने ग्रीन एजेंडे यानी कि हरित एजेंडे को पूरी तरीके से नकारा है, उसकी उपेक्षा की है। तो ग्रीन एजेंडा क्या होता है दोस्तों, यानी कि पर्यावरण से संबंधित जो भी एजेंडा होता है उसे हम ग्रीन एजेंडा या हरित एजेंडा बोलते हैं। तो यहाँ पे दो संस्थान हैं, एक तो सी एस ई है यानी कि centre for science and environment, तो उनके पास जाकर के इन्होंने पूछा था तो उन्होंने अपने बारे मतलब इसके बारे में बताया, और दूसरा टेरी है, तो मैं दोनों ने क्या कहा उसके बारे में बता देता हूँ। तो जो सी एस ई है तो सी एस ई ने कहा कि जो बजट आया है तो इसने पूरी तरीके से पर्यावरण और प्रदूषण के एजेंडे को नकार दिया, उसकी उपेक्षा कर दी है, और किसी भी प्रकार का फिस्कल इंस्ट्रूमेंट यानी राजकोषीय उपाय नहीं किया गया है ताकि प्रदूषण को नियंत्रित किया जा सके। और साथ ही साथ जो सार्वजनिक ट्रांसपोर्ट यानी सार्वजनिक परिवहन है, यानी कि जब सार्वजनिक परिवहन बेहतर होगा तभी तो लोग कार और निजी गाड़ियों का इस्तेमाल कम करेंगे, जिससे कि प्रदूषण कम हो। तो उनका कहना है कि सार्वजनिक परिवहन पे तो कुछ इन्होंने खास नीतियाँ बनाई नहीं है, बजट में कोई ऐसा आवंटन नहीं किया। और साथ ही साथ उन्होंने कहा नो पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल, यानी कि ऐसा कोई सिद्धांत भी नहीं दिया है कि जिससे जो ज़्यादा प्रदूषण कर रहे हैं तो उनको कुछ विशेष रूप से ज़्यादा पैसा पे करना पड़े। तो यानी कि जो एक होता है ना कि पर्यावरण सेस लगा दिया जाता है इत्यादि इत्यादि, तो वो सब भी नहीं लगाया गया है। और no differentiated tax to discourage the pollution technologies, यानी कि वही जो मैंने आपको बताई पर्यावरण सेस की बात कि ऐसी कोई नई चीज़ नहीं लाई गई है कि ऐसी वो पुरानी टेक्नोलॉजी जो लगातार प्रदूषण को बढ़ाती हैं तो उनको कम करने के लिए जो नई टेक्नोलॉजीज़ होती हैं लोग उनको नहीं लेते। क्यों? क्योंकि वो महँगी होती हैं कई बार, तो लोग उस पर इन्वेस्ट नहीं करना चाहते। तो कई बार सरकारें क्या करती हैं अपने देशों में प्रदूषण कम करने के लिए कि उस पर विभिन्न प्रकार के टैक्स लगा देती हैं। पुरानी टेक्नोलॉजी जो ज़्यादा ज़्यादा प्रदूषण कर रही हैं तो उन पर टैक्स लगा देती हैं। तो जो कोई भी उद्योग उन उन टेक्नोलॉजीज़ का उपयोग कर रहे हैं जो कि प्रदूषण करती हैं तो उनको बहुत पैसा देना पड़ता है। तो मजबूरी में वो सोचती हैं कि चलो नई टेक्नोलॉजी ले ली जाए। तो इनका ये कहना है कि अगर ऐसा कुछ किया जाता तो बहुत से उद्योग जो बहुत ज़्यादा प्रदूषण फैलाते हैं पुरानी तकनीक का इस्तेमाल करके, तो वो नई तकनीक अपनाने के लिए मजबूर होते, पर ऐसा कुछ किया नहीं गया। तो पर्यावरण के हिसाब से बजट जो है तो अच्छा नहीं है, ऐसा कहना है सीएससी का। और देखिए टेरी जो है तो टेरी ने दो बातें गिनाई। इन्होंने कहा कि बजट के कुछ सकारात्मक भी पक्ष हैं और कुछ नकारात्मक भी पक्ष हैं पर्यावरण के क्षेत्र में। तो यहाँ पर टेरी ने जो सकारात्मक पक्षों के बारे में कहा है वो ये कहा है कि focus on rural development and agriculture, यानी कि ग्रामीण विकास और कृषि के बारे में जो फोकस किया गया है और साथ ही साथ जो ट्रांसपोर्ट यानी परिवहन है तो उसमें एक पूर्ण रूप से दृष्टि डाल करके जो कुछ नीतियाँ बनाई गई हैं तो वो ज़ाहिर तौर पर बड़ी सकारात्मक हैं। लेकिन उन्होंने एक और चीज़ कही, उन्होंने कहा कि अगर राज्य कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग यानी कि ठेके पर खेती वाली प्रक्रिया को अपना लेते तो कृषि में जो भूमि है और कृषि के उत्पादन की और जो कृषि में लागत लगती है उन सभी की दक्षताएँ बढ़ जाती। लेकिन उन्होंने कहा कि इससे एक दूसरी समस्या ये भी आ जाएगी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी का उपयोग करेंगे और एक फसली कृषि को ही बढ़ावा देंगे, जिससे कि आगे चल के भूमिगत मतलब भूमि से संबंधित समस्याएँ आ सकती हैं। तो दोस्तों ये जो समस्याएँ हैं तो ये तो पर्यावरणीय समस्याएँ हैं। हालाँकि जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है वो भारत में इसलिए नहीं है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इससे किसानों का शोषण हो सकता है, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को भारत में नहीं अडॉप्ट किया गया है। तो आप ये मत सोचिएगा कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग यानी कि ठेके पर जो खेती है तो उसको किसी पर्यावरणीय मुद्दे की वजह से अभी तक रोक के रखा गया है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्योंकि भारत में वैसे भी कोई बहुत ज़्यादा सोचता नहीं है पर्यावरण के बारे में, वो अपना सिर्फ आर्थिक लाभ देखते हैं। तो अगर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में कोई आर्थिक लाभ होता तो वो शुरू हो जाती, लेकिन चूँकि आर्थिक लाभ इसमें सिर्फ कॉरपोरेट सेक्टर को होता है, इसमें किसानों का शोषण हो सकता है, तो इस वजह से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को अभी भी भारत में रोका गया है, अभी तक नहीं लाया गया है। और दूसरी बात जो निगेटिव्स यानी कि नकारात्मक पक्ष हैं, तो वहाँ पर क्या कहा है टेरी ने?
तो ये कहा उन्होंने कि भारत की जो प्रतिबद्धता थी, जो कि उसने जताई थी कि नवीनीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में, ऊर्जा दक्षता के क्षेत्र में और अतिरिक्त कार्बन अवशोषण यानी एडिशनल कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन के क्षेत्र में वो जो काम करेंगे तो उसके लिए तो उन्होंने कोई बजट एलोकेशन, कोई पैसा दिया ही नहीं है, तो वो किस तरीके से काम करेंगे ये तो खुद वही जानते होंगे। तो उनका ये कहना है टेरी वालों का कि दरअसल पे ये जो तीन चीज़ें हैं इस पे कोई भी पैसा नहीं दिया गया है, कोई बजट का आवंटन नहीं किया गया है, तो इस वजह से ये तीनों जो क्षेत्रक हैं तो ये कमज़ोर पड़े रहेंगे। यानी कि जितना आवंटन किया गया है वो बहुत कम है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं किया गया है, किया गया है, लेकिन कहना है कि जो भारत अपनी प्रतिबद्धता जताता है तो उस हिसाब से तो ये बहुत कम है। तो है क्या दोस्तों कि एक महत्वपूर्ण शब्द आया है, उसका नाम है एडिशनल कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन। तो दोस्तों जो कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन होता है ये ऐसा होता है कि आपको पता है कि आप जितना ज़्यादा उद्योग लगाएंगे तो उनसे जो कार्बनिक पदार्थ खासकर कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा तो वो वायुमंडल में लगातार जमा होता जाएगा। तो उसको कम करने का क्या उपाय है? उसको कम करने का एक ही उपाय है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा वन लगा करके, जंगल लगा करके, पेड़ लगा करके उस कार्बन को उन जंगलों और पेड़ों के द्वारा अवशोषित करवा लें। तो इस, इसी प्रक्रिया को कहते हैं कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन। तो दोस्तों ये कहा गया कि आपने वनीकरण के लिए, जंगल लगाने के लिए तो पैसे अलॉट ही नहीं किए इतनी ज़्यादा कि आप जो सोच रहे हैं कि ढाई से तीन बिलियन टन का जो कार्बन आप एब्जॉर्ब कर लेंगे हर साल, वो संभव नहीं है। तो ये कहना था टेरी का कि अगर ढाई से तीन बिलियन कार्बन एब्जॉर्ब करने के लिए, अवशोषित करने के लिए आप जंगल लगाना चाहते हैं तो उस वनीकरण की प्रक्रिया में एक लाख करोड़ तक का खर्चा आएगा, और आपने जो दिया है तो इतना कम है कि आप भूल जाइए कि आप ढाई से तीन बिलियन टन का जो कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन है यानी कि कार्बन अवशोषण है वो करवा पाएंगे, क्योंकि इतना जंगल लगाने के लिए आपने बजट ही नहीं दिया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आज के द हिंदू का जो दैनिक हिंदी अनुवाद गैर बजटीय समाचारों का था वो हो चुका है। तो आगे चल के फिर से मिलेंगे जब हम बजटीय समाचारों पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।